कई बार हमको problem हो जाती है Photoshop में कुछ ऐसी settings हम कर देते हैं जिसका solution हमको नहीं मिल पाता है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप reset कैसे कर सकते है Photoshop की settings को या फिर default set कैसे कर सकते है It is very simple इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Hello and Welcome दोस्तो दिस इस मोहित और यूर वाचिंग ट्रेनियर मैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं Firstly आपको यहाँ पर आइकॉन लेकर आना है Photoshop का तो अभी देखे मेरे desktop पर नहीं है तो मैं यहाँ पर search कर लेता हूँ It is window 10 तो यहाँ पर Photoshop मैंने search कर लिया अब ऐसा नहीं है के CS6 के लिए ही particular वीडियो है किसी भी वर्दन के लिए आप इस वीडियो को देख सकते हैं तो यहाँ पर देखे इस पर right side पर मैं जिसी क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पर open file location का option मिल जाएगा यहाँ पर जिसे आप क्लिक करेंगे तो यह वाला highlighted रहेगा इसको आपको उठाकर यहाँ रख लेना है तो आपका icon यहाँ पर आ जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर shift, control और alt यह चीजे press करके रखना है तो एक हाथ से मैंने mobile phone पकड़ा हुआ है तो यहाँ पर इसके करने के बाद आपको आपको आपके ऊपर जाना है यह देखिए किसे एक हाथ से में काम कर रहा हूं आप पर जाना है और right click करना है यहाँ पर right click करना है जैसे right click करेंगे उसके आपको open कर देना है इन तीनों को press करके रखना है तो यहाँ पर open कर गया जैसी आप open पर click करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको कुछ message होगा यह देखिए क्या message हो रहा है डिलीट डिलीट दे अड़ फोटोशॉप सेटिंग फाइल तो आपको यहाँ पर यह पर क्लिक कर देना है एक क्लिक ओन यह आफ्टर देट आपका फोटोशॉप ओपन हो जाएगा डिफॉल्ट सेटिंग के साथ तो देखिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इस हां यह देखिए डिफॉल्ट सेटिंग के साथ यह ओपन हो चुका है और आपको वीडियो पसंद आई होगी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए विकॉस अगर जिसे इन फ्यूचर कोई वीडियो देखे तो उनको पता लग जाए कि हां वीडियो सही है अगर आपको वीडि वर्क किया है इस वीडियो ने काम किया है आपका तो इस वीडियो को जबर लाइक किज़ेगा Instagram की ID नीचे description में दी हुए ये link आप उस पर click करके हमें follow कर सकते हैं Thank you for watching this video